So hello guys, what's up? I hope you are doing well. So कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था क्लास सिक्स साइंस के चैप्टर नंबर फर्स्ट को। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट के क्वेश्चन आंसर्स को। सारे के सारे क्वेश्चन आंसर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So my name is Rajendra, welcome at the platform of study smart. So चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा चैप्टर का नाम था food where does it come from. Food means food means the source of energy is known as food. कोई भी ऐसी चीज़ जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करती है उसको हम फूड कहते हैं। नाउ आते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, do you think all living beings need the same kind of food. पहले आप इसको समझेंगे, इन जितने भी क्वेश्चन आंसर को बताऊंगा, उसके बाद आप वीडियो को पॉज करके इनको लिख सकते हो। ना फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, do you think all living beings need the same kind of food. क्या आपको लगता है कि सारे के सारे जितने भी लिविंग बींग्स है, मतलब जितने भी जीवित प्राणी है, क्या उनको एक जैसे फूड की ज़रूरत होती है? आप सोच के देखिए। ना इसका आंसर क्या है, नो, नहीं। All living beings do not consume same kind of food. नहीं, सारे के सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो एक जैसा फूड कंज्यूम नहीं करते हैं। Because, क्योंकि some animals are herbivores, some animals are carnivores and some animals are omnivores. ठीक है, तो जितने भी हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो एक जैसा फूड कंज्यूम नहीं करते, क्योंकि उनमें से बहुत से एनिमल ऐसे होते हैं जो हर्बीवोर होते हैं, बहुत से ऐसे होते हैं जो कार्निवोर होते हैं और बहुत से ऐसे होते हैं जो ओमनीवोर एनिमल्स होते हैं। तो ये हर्बीवोर, कार्निवोर और ओमनीवोर क्या होता है ये हम कल कर चुके हैं। तो एक बार मैं यहाँ फिर से आपको बता दूँ, यहाँ देखिए इसके नीचे भी ये दिया हुआ है। सो पहले हमने देखा कि नहीं, सबको जो है सभी लिविंग बींग्स को डिफरेंट टाइप का फूड चाहिए होता है। ठीक है, तो फर्स्ट थे हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स कौन से थे? Those animal which eat only plant products are known as herbivore. वो वाले एनिमल जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स या प्लांट्स प्रोडक्ट्स को ईट करते हैं उनको हम कहते थे हर्बीवोर्स। ओके, तो इसके एग्जाम्पल कौन कौन से थे? काऊ और गॉट। काऊ, गॉट या कोई और भी आप देख सकते हो जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट और प्लांट प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करते हैं, या इसके आगे आप कोई दूसरे एग्जाम्पल भी दे सकते हो। Now second कौन से है हमारे पास? कार्निवोरस। यहाँ पर ये स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, इसकी जगह आप कर दो carnivorous, C A R N I, C A R N I carni V O R E S, carnivores. Okay, इसकी जगह आप करोगे कार्निवोर्स। तो कार्निवोर्स कौन से होते हैं? कार्निवोर्स कौन से होते हैं? Those animals which eat only meat and meat which eat only meat products are known as carnivore. मतलब वो वाले एनिमल जो सिर्फ और सिर्फ मीट कंज्यूम करते हैं उनको हम कहते हैं कार्निवोर। ओके, एग्जाम्पल क्या लेंगे हम? लाइन, हाइना, और दूसरे एग्जाम्पल भी आप ले सकते हो जो आपको लेने हैं। फॉर एग्जाम्पल टाइगर, जो भी आपको लगता है जो सिर्फ मीट कंज्यूम करते हैं वो कार्निवोर्स में आएंगे। Now third आता है हमारे पास ओमनीवोर्स।
तो ओमनीवोर्स कौन से होते हैं? Those animal which eat only, those animal which eat both animal and plant products are known as omnivores. Omnivores वो वाले एनिमल्स होते हैं जो मीट प्रोडक्ट्स को भी ईट करते हैं और uh, जो प्लांट वाले प्रोडक्ट्स हैं उनको भी कंज्यूम करते हैं। मतलब ये वो वाले एनिमल्स होंगे जो मीट और प्लांट्स वाले दोनों प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करते हैं। फॉर एग्जांपल ह्यूमन बीइंग, जैसे आदमी का एग्जांपल ले लो आप, आदमी जो है मीट भी खाता है और साथ में प्लांट और प्लांट्स के प्रोडक्ट्स को भी खाता है। सो, ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने डिस्कस कर लिया, इसको आप राइट कर लो। Now second हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। तो यहाँ पर हमको क्या कहता है ये, name some plants and their parts that we eat. यहाँ पर हमें कुछ प्लांट्स को बताना है, कुछ प्लांट्स हमें बताने हैं और उस प्लांट के किस हिस्से को हम खाते हैं वो हमें बताना है, ठीक है। Name some plants and their parts that we eat. पहले उस प्लांट का नाम लिखना है, उसके बाद हमें बताना है कि हम उस प्लांट के किस हिस्से को कंज्यूम करते हैं। मतलब उस पार्ट का कौन सा पार्ट जो है, मतलब उस प्लांट का कौन सा पार्ट जो है एडिबल है। एडिबल, ये हम कल भी देख चुके थे ये वर्ड। एडिबल मीन्स कोई भी ऐसी चीज़ जिसको हम कंज्यूम कर सकते हैं उसको हम कहते हैं एडिबल। मीन्स प्लांट का कौन सा ऐसा पार्ट है जिसको हम कंज्यूम करेंगे उसको हम कहेंगे एडिबल पार्ट, एडिबल पार्ट उस प्लांट का। सो, देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो सबसे पहले हमने प्लांट लिया है रेडिश और कैरेट का, ठीक है। रेडिश और कैरेट, मूली और गाजर को। तो मूली और गाजर के किस हिस्से को हम खाते हैं, तो हमने आगे लिखा रूट्स, ठीक है। तो ऊपर भी आप यहाँ इसके ऊपर लिख सकते हो आप, इसके ऊपर आपने लिखना है, इसके ऊपर यहाँ मैं लिखना भूल गया, यहाँ पर आप लिख लो प्लांट, इसके ऊपर आपने लिखना है प्लांट, हेडिंग देनी ऊपर प्लांट, और इसके ऊपर लिखना है आपने पार्ट्स यूज्ड, पार्ट्स यूज्ड। मतलब यहाँ से आप प्लांट्स का नाम लिखोगे, यहाँ से आप पार्ट्स, पार्ट्स का नाम लिखोगे जो पार्ट यूज़ होता है इस प्लांट का। ओके, ऊपर ये हेडिंग दे देना। तो हम यहाँ पर थे, तो रेडिश और कैरेट का कौन सा हिस्सा हम खाते हैं, रूट्स हम खाते हैं इसका, ठीक है। मतलब मूली और गाजर का हम कौन सा हिस्सा खाते हैं, रूट्स वाला हिस्सा, ठीक है। तो सेकंड हमारे पास है पोटैटो और ऑनियन। पोटैटो और ऑनियन का कौन सा हिस्सा हम खाते हैं, पोटैटो और ऑनियन का हम खाते हैं स्टेम, ठीक है। इस तरह से आपने देखा हो, देखा आलू, ठीक है, ऊपर प्लांट होता है और नीचे इसके जड़ें इस तरह से लगी होती है। मतलब ये जो बीच वाला हिस्सा, जो आलू वाला हिस्सा होता है वो एक्चुअल में स्टेम होता है। ओके, वो एक्चुअल में क्या होता है, स्टेम। उसी तरह से आपने अनियन देखा होगा, प्याज, प्याज में भी इस तरह ऊपर प्लांट लगा होता है, ठीक है, नीचे इस तरह से प्याज लगा होता है, ऑनियन लगा होता है और उसके नीचे जड़ें होती है। मतलब ये जो ऑनियन वाला हिस्सा होता है ये स्टेम होता है, ठीक है। उसी तरह से पोटैटो में भी ये जो गोल वाला हिस्सा, जो पोटैटो वाला हिस्सा होता है वो जो है स्टेम होता है इस प्लांट का, ठीक है। तो ये भी हो गया पोटैटो और ये हो गया। थर्ड है कोरिएंडर। कोरिएंडर मतलब धनिया, धनिया तीसरा हमने लिया धनिया, कोरिएंडर वाला ये, ठीक है। कोरिएंडर, कोरिएंडर के किस हिस्से को हम खाते हैं, कोरिएंडर के हम लीव्स को खाते हैं। हालांकि इसके सीड्स को भी खाते हैं जब ये पक जाता है। वैसे इसका ज़्यादातर इसका यूज़ जो है ली, जैसे हरा धनिया जो होता है उसकी लीव्स का यूज़ किया जाता है, ठीक है।
और नेक्स्ट हमारे पास है कोकोनट, ठीक है, कोकोनट और एप्पल। कोकोनट और एप्पल का कौन सा हिस्सा हम खाते हैं? कोकोनट और एप्पल का हम फ्रूट खाते हैं, ठीक है। इन इन कोकोनट और एप्पल के प्लांट का कौन सा हिस्सा खाते हैं हम? इनका हम फ्रूट्स को कंज्यूम करते हैं। आते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। तो थर्ड क्वेश्चन हमारे पास है यहाँ पर मैच करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमको मैच करना है ये, आपको ये जो यहाँ पर फोर दिए है और यहाँ पर फोर दिए, इनके साथ इनको मैच करना है। सो let's start. सबसे पहले हमें दिया है मिल्क, कर्ड और पनीर, ये सभी क्या है? अब देखिए यहाँ राइट हैंड साइड में आ जाइए, eat other plant other animals ये तो नहीं है, eat plants and its products ये भी नहीं है, आर वेजिटेबल ये भी नहीं है, आर एनिमल प्रोडक्ट्स, जी हाँ ये एनिमल प्रोडक्ट्स है, मतलब ये यहाँ पर आएगा क्योंकि मिल्क भी हमें काऊ से मिलता है, कर्ड पनीर ये सारे के सारे हम जो है एनिमल से ही मिलते हैं, इसलिए ये नंबर फोर के साथ हम इसको मैच करेंगे। नंबर सेकंड क्या है? स्पाइनिक कैरेट काउलीफ्लावर, ये क्या है? ये क्या है? आर वेजिटेबल, ये तो वेजिटेबल्स है, इसलिए इसको यहाँ पर हम ऐड करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये वेजिटेबल्स है। थर्ड क्या है? लायन एंड टाइगर, लायन और टाइगर क्या है? ईट अदर एनिमल्स। सेकंड क्या है? Eat plant and its products, नहीं प्लांट तो ये नहीं खाता, ये फर्स्ट में आएगा। ईट अदर एनिमल्स मतलब ये जो है दूसरे एनिमल्स का शिकार करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ क्या है हमारे पास? हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स कौन से होते हैं? हर्बीवोर्स वो वाले वो वाले एनिमल्स होते हैं जो हर्ब्स को कंज्यूम करते हैं, मतलब प्लांट और प्लांट्स के पार्ट को कंज्यूम करते हैं, मतलब ये आएगा सेकंड में, eat plant and its products. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं जो लास्ट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देखिए, tiger is blank because it eats only meat. Tiger जो है ब्लैंक है because it eats only meat. अब जो मीट खाते हैं उनको हम क्या कहते हैं? जो सिर्फ और सिर्फ मीट कंज्यूम करते हैं। तो यहाँ पर आएगा हमारे पास carnivore, C A R N I carni, V O R E S carnivores, ठीक है, carnivore, C A R N I, C A R N I carni, V O R E, ठीक है, कार्निवोर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्या है? Deer eats only plant products and is called. अब देखिए डियर सिर्फ और सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करता है, मतलब प्लांट और इसके पार्ट्स को ही खाता है। तो ऐसे एनिमल्स को हम क्या कहते हैं जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट को कंज्यूम करते हैं? तो ऐसे एनिमल्स को कहते हैं हम हर्बीवोर्स, ठीक है, हर्बी वी ओ आर ई, मतलब ये क्या है? हर्बीवोर है, ठीक है, क्योंकि ये और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ प्लांट और प्लांट्स के प्रोडक्ट्स को खाता है, ठीक है। Number three, parrot eats only blank products. अब पैरेट क्या खाता है? पैरेट ज़्यादातर जो है मैक्सिमम हमारा प्लांट प्रोडक्ट्स को ही खाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल चिली ये खाता है, ठीक है, प्लांट्स। तो यहाँ पर क्या आएगा? Parrot eat only blank products, plant products, ठीक है। नंबर फोर क्या कहता है हमें? The the blank that we drink which come from cow, buffalo and goat is an animal product. अब देखिए काउ, बफेलो और गॉट से हमें The blank that we drink, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको हम ड्रिंक करते हैं और वो कहाँ से आती है? काउ, बफेलो और गॉट से। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा, ये सिंपल है, इसका आंसर होगा मिल्क। ओके, इसका आंसर है मिल्क। नाउ आते हैं लास्ट क्वेश्चन में। वी गेट शुगर फ्रॉम, ये शुगर केन यहाँ नहीं था, यहाँ ब्लैंक दिया था, मैंने सीधे आंसर लिख लिया, तो आपको यहाँ ब्लैंक करना है, ठीक है। वी गेट शुगर फ्रॉम, हमें शुगर कहाँ से मिलता है? हमें शुगर मिलता है शुगर केन से। ओके, सो ये थे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर। तो एक बात और, और स्टूडेंट्स, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फोर क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। जो n.c.e.r.t की बुक हमारे पास दी है उसमें सिर्फ और सिर्फ फोर क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन आपको इन फोर क्वेश्चंस के सहारे नहीं बैठना है। एग्जाम में आपको इनसे हटके भी क्वेश्चन आ सकता है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको जो मैंने चैप्टर की वीडियो बनाई है इससे पहले, उसमें मैंने सब कुछ क्लियर किया हुआ है, ठीक है। अगर आप उस वीडियो को देख लेते हो तो उसमें उसके उसको देखने के बाद आपको एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा इस चैप्टर से जो कि आपको टफ लगेगा अगर एग्जाम में यहाँ से कोई क्वेश्चन आता है। सो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप उस वीडियो को ज़रूर देख लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।